नमस्कार मैं हो अनिल और आप देख रहे हैं MMC ने उज़ जनपत गाजीपुर का जखनिया इलाका जो काफी पिछड़े इलाकों में सुमार होता है और इसी इलाके के अंतिम छोड़ पर उदंती नदी बहती हैं और इसी उदंती नदी के किनारे सिद्ध पीट हतियारा मठ बिराजमान है जहां पर पिछले 800 सालों से लखवा प्रित मरीजों का वहां के चमतकारिक शीशे से इलाज होता चला आ रहा है लेकिन मौजूदा समय में नीम हकीम को लेकर अपवाओं के चलते इसको हटा दिया गया है बाजूद इसके बुढिया माई में आस्था रखने वालों के आस्था में कोई कमी होती नहीं दिख रही है और आज भी लोग अपने उसी पुरानी आस्था को लेकर यहां पर आ रहे हैं अगर स्रत धालू की बात मानों तो यहां पर गुरू सिर्ष की पुरंपरा रही है और मवजूदा समय में यहां पर 26 वे गुरू के रूप में महंत भवाने नंदन यती जी महराज बिराजमान है और पहले गुरू के द्वारा ही यहां पर मिट्टी की मुर्ती बनाकर मा की पुजा अरादना शुरू की गई थे जिसमें बाद में सक्ति उत्पन हुई और यह परंपरा आज भी चली आ रही है आज भी सर्वे भवन सुखिना के तरह अग्रसर्ट करता है यहां के जीते में भी संत महात्मा है सब लोगों की यह भावना होती है कि हमारा छित्र, हमारा राष्ट, हमारा प्रदेश खुसहाल रहे बस वह उस्रद्धा है मा का दर्शन करने का कभी इसका प्रतिफल आपको मिला हुआ इस तरह क्यों नहीं बहुत मिला है इस शुरू से यहां पर आती हुए छोटी थी तब से मेरे माबा पे हाँ पाते जाते है कोई आपके मानों कामना रही हो जो मुरती हुआ नहीं बहुत पुरा हुआ यहां आने परापोट? बस दर्शन करने के लिए आई थी क्या इस मंदिर के बारे में इस माथ के बारे मेरे क्या बता है? कुछ आपने सुछा है? कुछ सुना है? जी मैनने बहुत को सुना है कि यहाँ पर सभी मनकानाः फूरन होती है वहीं जब आज महांत भवाने नंदन यती जी महराज से बात की गई तो उन्होंने बताया कि इस मठ का सम्मन दच्छु भारत के तुरुपति बाला जी मंदिर से है क्योंकि वहां भी लश्मी पती की पूजा की जाती है और यहां के भी अराज लश्मी पती हैं लेकिन कालांतर में उत्तर और दच्छु में कापी दूरी हो जाने की वज़े से ना जाने की वज़े हो से दूरी बन गई लेकिन वहां भी हतियार अम्मठ की परंपरा है और यहां भी हतियार अम्मठ की परंपरा चली आ रही है पुढ़या गाउं में बोलते हैं, माई भी गाउं में बोलते हैं और ग्रामीन अंचलों में उस ब्रिद्ध माता न कहकर के लोग सीदे सीदे बुडिया माई कहते हैं। लोग कल्यान की भावना से उसमें से सक्ति को प्रकट किया। प्रमपराओं को द्वस्त किया जा रहा है। उन्हीं चोटों से बचने के लिए मैं बरतमान मुस्त सिसे को मैंने बंद कर दिया जो चमतकारिक सिसा या पर था। और बरतमान मुस्त करम मैंने बंद करके रखा। ये लक्ष्वी पती मेरे पास भी है। हतियाराम बाबा वहां भी थे, हतियाराम बाबा यहां भी है। हमारा इतिहास भी एक है, सब कुछ एक है। पर समय सीमाओं को ध्यान में रखते हैं, न जाने कौनसी बिडंबना उत्पन हुई होगी। क्यू करें। झाल